Hello everybody and welcome back to another video और आज हम Mafia 2 गेम का review करेंगे तो बिना किसी बखपास के शुरू करते है Mafia 2 एक action adventure open world game है जिसे publish and develop किया है 2K Games ने ये release हुआ था 2010 में याने कि 2010 में PC, Xbox 360 और PlayStation 3 के लिए ये गेम के हम कुछ plus points की तरफ हम बात करेंगे दोस्तों इसके काफी जादा plus points है जिसमें सबसे पहला और important है इसकी story गेम की story काफी जादा बैतर लिखी गई है काफी जादा अच्छी से बनाया गया है और हम इसमें एक अच्छी से bond बना लेते हैं अपने बीच में हमें काफी अच्छा लगता है interesting इसकी story लगती है गयम आगे बढ़ता है हम इसकी story को लिए हम लोग बहुत तरह च्छादप मज़ाता है सब्सक्रा बहुतिस करें सिख्यादा कफी हम लोगों काफी जी जादा मज़ा घंडे हैये अगर हम बात करें ग्राफिक्स के तो ग्राफिक्स ऑप्टिपाइजिशन इस गेम की काफी जादा बैतरीन है मुझे कई पे भी ऐसा नहीं लगा कि यार फ्रेम ड्रॉप हो रहे है या फिर मुझे अच्छे कॉलिटी नहीं मिल रही है अगर आपके बस डीसेंट ग्राफिक काड नहीं है लोग आएं ग्राफिक कार भी है तब भी आप इस गेम को अची से इंजॉय कर सकते हैं विदाओ ने प्रावलम अगर आप विदाओ ग्राफिक कार्ड खेलेंगे तो आपको 30 fps मिल जाएंगे लेकिन अगर आप अच्छे डी इमें के लिए काफे ज़िए देखने को मिल जाता है इसमें कार्स वगठी आप देख सकते हैंहाँ यह कश्चा लग की अभर में यह दिखने को मिलता है बाद में नॉर्मल हो विखने को मिल जाता है अगर हम बात करें स्मॉल डीटेल्स की तो गेम में काफिया ध्यार नगाया है स्मॉल डीटेल्स को लेके हम सोच जी सकते कि 2010 के टाइब की केम में ऐसे कुछ डीटेल्स लेकर को मिल देंगे फॉर एक बात करूं गाड़ी अगर खराब हो जाती है तो हमारा प्लेयर खुद गाड़ी के बाहर निकल के इंजिन को रिपेर करने कोशिश करता है जब दुवा निकलता है तो अगर गाड़ी पेट्रोल ली रहा तो हम भी पेट्रोल बरने के लिए जाना पड गया है गयम में क्योंकि काफी इंटर्सिंग लगते और गयम में बांड करने में काफी श्माजा भी आता है दोस्तों बात करते हैं कुछ माइनस पॉर्ण के तरफ जो मेंने नोटिस कीए और मुझे कुछ खराब भी लगे उप से पहले ना मैनस पॉर्ण यह का काफी काफी बुरी है मैं जो कहना पड़ेगा युकि हम इसे बरावा कंट्रोल नहीं कर पाते हैं प्लस जो क्यारेक्टर डेवलेप्मेंट के साथ सथ वेहिकल स्टेबिलाज़ेशन के बहुत अधा इंपोटेंट होता है लेकिन इस पर ध्यान कम रखा गया है आप देखना पड़े पूरे गेम में आपको एक भी बाइक देखने को नहीं मिलती है जो कि मुझे बुरा लगा क्योंकि यार इंतने बड़ा मैप दिया गया है आप ने 90s के लिए उनिक कॉल सेप्ट लिया है स्मॉल डीटेल पर दान दिया गया है लेकिन यार बाइक्स नहीं है इस पर शाहिद सेबसाइब करना ही नहीं आता इसलव यह मीटियों बता है थे नहीं है कि काथरी सब्सांद अच्छा हो जाता है इसे करते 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 हमें पूरे open world को explore करने का मौका ही नहीं भीलता प्लस इसे वो जो काफ़ जादा भूरी बात लगे क्योंकि यार इतना अच्छा open world दिया अपने अच्छा environment दिया है इस गेम में मिसिंग लगा बट और बात करो तो गेम काफ़े अच्छा है ऐसा आप कह सकते कि आप इसे हमेशा याद रख पाएंगे जिसके हम जीटी संद्रेस को हमेशा याद रखते कि हाँ भाई हमने वह गेम खेला था इतना अच्छे ग्राफिक्स थे उसमें अपने बच् कि अगर आप एक बर खेलेंगे तो इसे बार बार आप याद करेंगे और आप इसे इंजोई करेंगे तो ओर आल मैं माफिया 2 को दूंगा 7.5 होट अगर आपने गेम खेला तो आप अपने एक्स्पिरेंस को मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेर कीजिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक केजिए अपने फ्रेंग के साथ शेयर केजिए जो गेमिंग में इंपोर्टें रखते विगेमिंग में ध्यान रखते गेमिंग अपना इंट्रेस्स दिखाते और अगर अपने चनल को सब्सक्राइब कीजिए और अर आल्रेडी कर लिए तो बएल पर भजस्वालिया झरल प्री नदिस आठीक झेज़ थिस आनल चाल एंगगी